जय हिंद दोस्तों, welcome back to the channel THERAILYATRI. दोस्तों 19 तारीख के आसपास से रेलवे कुछ ट्रेनों को बंद कर देगा। ये ट्रेन कहां से कहां तक चलती थी और अगर आपने इन ट्रेनों में पहले से ही एडवांस टिकट बुक करके रखा था तो आप यात्रा किस प्रकार कर पाएंगे, आपके टिकट का क्या होगा, इस प्रकार की सारी जानकारी आज आप इसी वीडियो में देखेंगे। दोस्तों भारतीय रेल जिन जिन ट्रेनों को कैंसिल करने वाला है उनके नाम और नंबर कुछ इस प्रकार हैं। ट्रेन नंबर 12465 इंदौर जोधपुर एक्सप्रेस, ये ट्रेन इंदौर से 19 दिसंबर को कैंसिल रहेगी और 29 दिसंबर तक इस ट्रेन को नहीं चलाया जाएगा। अगर इस टाइम पीरियड के दौरान आपने टिकट बुक करके रखा था इस ट्रेन में तो वो टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा और आपका पूरा पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। ट्रेन नंबर 12466 जोधपुर इंदौर एक्सप्रेस, इस ट्रेन को 20 दिसंबर से जोधपुर से नहीं चलाया जाएगा और 30 दिसंबर तक ये ट्रेन नहीं चलेगी। इस ट्रेन में भी अगर आपने पहले से ही टिकट बुक करके रखे थे तो वो सभी टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएंगे। ट्रेन नंबर double two six seven four, ट्रेन number double two six seven three, इन दोनों ट्रेनों को बदले हुए मार्ग से चलाया जाएगा। ये दोनों ट्रेन 20 और 23 दिसंबर के आसपास बदले हुए मार्ग से चलेंगी। ट्रेन नंबर double two six three one Madurai Bikaner express, इस ट्रेन को 23 दिसंबर को बदले हुए मार्ग से चलाया जाएगा। ट्रेन नंबर 20845 बिलासपुर बीकानेर एक्सप्रेस, ये ट्रेन 23 दिसंबर को बदले हुए मार्ग से चलेगी। ट्रेन नंबर 20846 बीकानेर बिलासपुर एक्सप्रेस, इस ट्रेन को 26 दिसंबर को बदले हुए मार्ग से चलाया जाएगा। रेलवे के मरम्मत कार्यों के चलते इन ट्रेनों को कैंसिल और डाइवर्ट किया जा रहा है। दोस्तों ये एक छोटा सा अपडेट था, मैंने सोचा वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक जानकारी पहुंचा दी जाए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलता हूं आप लोगों से किसी और नए वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। Thank you so much for watching THERAILYATRI channel and keep supporting.